So Hello Guys, Welcome to my YouTube Channel, Ritik Technical Support इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपके मुबाइल फोन में अगर आप लोग WhatsApp को On करते हैं बढ़ आपका कीबोड ही On वहाँ पे नहीं होता, आपका कीबोड WhatsApp पे सो नहीं होता है तो कैसे आप इस प्रब्लम को Fix करेंगे, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर ली चीगा, बिलका इकोन को प्रेस कर लेना है तो यहाँ पे हमने अपना WhatsApp आउन किया, और WhatsApp आउन करने के बाद जो है, अभी जैसे कि हमें आप पे टाइपिंग पे क्लिक कर रहे है, तो हमारा प्रॉपर तरीके से कीबोड ओपन हो रहा है, कोई भी हमें यहाँ पे दिक्कत नहीं आ रही है बट आपको अगर कोई भी दिक्कत आती यहाँ पे, कि आपका WhatsApp पे कीबोर्स हो नहीं होता, तो देखिए जो भी हम स्मार्टफोन यूज करते हैं, उनमें आपको हर एक अलग-अलग कंपनी का कीबोर्ड देखने को मिलता है तो फर्स्ट फॉल तो आप जो है अपना प्लेश्टोर उपन करेंगे, देन आपको सर्च वार पे क्लिक करना होगा, जैसे कि अभी हम सैमसंग का फोन यूज कर रहे हैं, तो यहाँ पे हमें सैमसंग का कीबोर्ड मिलता है तो सिम्पल आप सैमसंग का कीबोर्ड सर्च कर सकते हैं, या फिर आप जीबोर्ड कंपनी का कीबोर्ड यूज कर रहे होगे, ठीक है, तो आप उसे अपडेट करके देख लिजेगा, कभी-कभी क्या होता है कि अगर यह एप्लिकेशंग में अपडेट अवेलेबल रहता है तो आपको इस टैप का इसू देखने को मिलता है, ठीक है, सेकेंड आपको अपना वाटसप को भी अपडेट कर लेना होगा, सिम्पल हमें आप अपना प्लेश्टोर उपन करेंगे और आपको अपना वाटसप भी अपडेट कर लेना है, सेकेंड अगर यह तरीके काम नहीं करते तो आपको जो है अपने फोन की सेटिंग्स को ओपन करना होगा देन आपको एप्स पे क्लिक करना है और यहां पे आपको कीबोर्ड सर्च कर देना होगा ठीक है इस तरीके से आपका कीबोर्ड आ जाएगा देन आपको इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा और स के storage पे click करेंगे simple आपको उसका data clean करना होगा ठीक है तो first of all update करिए second आप अपने WhatsApp को भी update करें और third आपको अपना keyboard को उसका जो keyboard का जो data होता है उसको clear कर देना है ठीक है और एक बार आप लोग को restart भी कर लेना होगा then अब आप लोग try करेंगे आपके WhatsApp पे आपका keyboard सो हो जाएगा definitely ठीक है so topic is cover मिलते हैं next video में जय मतादी